Hello students, good evening, Commerce Nation में आप सभी का स्वागत है, मैं आज आप लोगों को MGKVP के previous year 2023 के question का क्या कराने वाली हूँ बचो, तो उसका solve कराने वाली हूँ, जो कि आपके exam के लिए क्या है, तो आपके exam के लिए काफी जादा beneficial है, क्योंकि अगर आप previous year PYQ करके जाते हैं, तो आपको question का क्य एक idea लग जाएगा, और उस idea के basis पे आप अपनी preparation को और मजबूत कर सकते हैं, और बहतर कर सकते हैं, तो चलिए हम लोग देखने हैं क्या, तो 2023 के PYQ का answer, अब पहला question क्या है बच्चो, कि भारत का पहला प्रवानू, उर्जा केंद्र कहां अस्थापित हुआ है, मतलब प्रवानू जो nuclear energy plant है, वो कहां स्थापित हुआ है, रावतभट, कलकम, केगा या तारापूर, जल्दी बताइए, तो इसका पहला जो है, वो कहां स्थापित हुआ है, तो ये तारापूर में स्थापित किया गया है, कौन सा, तो पहला nuclear power plant कहां स्थापित किया गया है, तो को भारतिय सविधान में सामिल किया गया है मतलब किस सविधान संसोधन में मौली करतब मतलब fundamental rights को क्या किया गया है तो भारतिय सविधान में शामिल किया गया है 26 में 23 में 42 में या 44 में और यह question मैंने आपको कराया है कि कौन से संसोधन में हुआ है हवा में ऑक्सीजन का प्रतीशत लगवा कितना है 0-1% 20% 60% या 80% तो हवा में ऑक्सीजन का जो प्रतीशत है बच्चो वो आपका कितना है तो 20% है मतलब ऐसे हम लोग बोलते हैं 21% लेकिन राउंड फिगर में यहां पर 21% नहीं लिखा हुआ है 20 इसका नियरेस्ट है तो इसलिए हम लोग 20% क्या कर लेते हैं 20% मान लेते हैं पड़ी लोग थिल रैड़ क्रॉज का संबंध किस्से है मतब रेड़ क्रॉज यो है वह उसका संबंध किस्से है परिवार नियोजन शड़नाथी या आर्थिक संकणट या यूद्स में राहत का कार सूर्ट क्रोज का पहली बर किया था तो red cross का यूज हमारे केहां mother trasha ने किया था किसकी चीज के लिए तो उन्हों ने use किया था red cross as a symbol for the injured people that fought in the war तो red cross का समबन्ध हमारे केहां यूद में राहत का कार के लिए क्या किया जाता है यूज किया जाता है नेक्स्ट, दादा साहव पाल के पुरुसकार किस छेत्र में दिया जाता है, मिरित्र, संगीत, समाजिकार या सिनेमा, तो जो दादा साहव पाल के पुरुसकार बच्चों है, वो सिनेमा के फिल्ड में क्या किया जाता है, तो सिनेमा के शेत्र में दिया जाता है, क्लिर है नेक्स्ट उच्टम नयाले में नयाधीसों की नियुक्ति की जाती है उच्टम नयाले में जो नयाधीसों की नियुक्ति की जाती है वो किसके द्वारा की जाती है मुख नयाधीस के द्वारा राश्पति के द्वारा प्रधान मंत्री द्वारा या लोग सभा द्वा तो हमारे precedence करवाते हैं मेंने में कौन एक मचली है यह सारा जो options है उसमें से एक मचली कौन है स्टार फिस सिलवर फिस डेविल फिस या कैट फिस तो एक मचली जो है वह कौन है तो वह आपकी कैट फिक्स है बांबे हाई प्रस्विध है जो बांबे हाई है वो किस चीज के लिए प्रस्विध है तापिय उर्जा जल विद्धू तूर्जा पेट्रोलियम या सोलर इनर्जी तो बांबे हाई किस चीज के लिए फेमस है बच्चो तो बांबे हाई आपके पेट्रोलियम के लिए क्या है है पेट्रोलियम के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है बह象 सारी स्कूल में होता है वर्दे 원 치 को स्कूल में ये प्रेयर होता था तो यह आपकर लिखा हुआ है प्रातना वो कि दुरंधर जो हमारे कब लिखते हैं उनका नाम क्या है सुरेकान तुरिपाथी निराला के द्वारा ये लिखा गया है प्रथम ज्यानपिट पुरुसकार किसे मिला था उमा संकर जोसी सुमित्रा नंदन पंथ विश्नुडे या जी संकर कुरूप तो प्रथम ज्यानपिट पुरुसकार कि इन्हें प्राप्त हुआ था बचो तो प्रथम ज्यानपिट पुरुसकार जो था वो जी संकर कुरूप क मुंबई, कॉलकटा, चेन्हाय, या वारा-नसी तो एक question आपके कहां से पूछ देता है तो हमेशा हमेशा वारानिसी से related question पूछेगा क्योंकि जो यह MGKPP college है वो कहां में situated है तो वो वनारस में situated है यह UP government का एक state college है और जो कि अपना entrance code का करवाता है वह CUET के अंदर नहीं कराता है तो यह यहां से अपने जैसे देखें जूइस university का जहां में अपना branch होगा उस सहर से related वह कुछ question पूछ पर है तो यह जो सत्यार्थ प्रकास है वह सब प्रथम कहां से प्रकाशित हुआ था तो यह वारा नसी से प्रकाशित हुआ था सांति पूर्ण विले की नीती governor general ने दिया था लौड विलियम वेंटिंग, लौड कॉनवालिस, लौड दलहौजी, लौड वेलजली तो जो सांति पूर्ण विले है वो किस के द्वारा किस governor general के द्वारा दिया गया था बच्चो तो यह हमारे कहां लौड दलहौजी के द् Clear है, Next question क्या है, D गई श्रिंकला में अलग अंग कौन सा है, यह जो स्रिंकला है, इस में अलग अंग कौन सा है, यह आपको पता करना है, तो इसका जो option D है वो, इसमें क्या है, अलग अंग है इस स्रिंकला से, dès must कि Prime इनम करें हो इसके आगे का क्या होगा फजो इसके आगे का होगा फ जी-Ai एक एक क्या कर रहा है? एक एक बढ़ारा है. C के बाद D, D के बाद E, F के बाद G. फिर यहां भी एक एक बढ़ारा है, फिर यहां इसे भी एक एक बढ़ेगा, E के जगा F, F के जगा G, आई के जगा H, H के जगा I. समझ में आया? पैंक संबंधित है, मुद्रा के किस प्रकार परिवहन संबंधित है, जो बैंक है वो हमारा मुद्रा से किस प्रकार परिवहन संबंधित है, गति से, सडक से, या तायात से या माल से, यह reasoning का ही question है, कि बैंक हमारे कहां किस्ति से संबंधित है, तो बैंक हमारे कहां मुद्रा स से संबंधित है। तो उसी प्रकारी जू परिवहन हो किश्टित से संबंधित है। तो परिवहन हमारे कहाँ माल से संबंधित है। निम्लिकित में से कॉनसा अधिव विकरशन नहीं है। मतलब 707, 802 claus या 200ocol, नहीं होगा नेक्स्ट भारत सरकार द्वारा राश्टिये प्रतीक अपनाया गया 26 जनवरी 1950 को पंदरागर्ष उनिसोपचास 12 जुलाई 1947 तो हमारे कहां जो राश्टिये नेशनल सिंबल था वो कब अपनाया गया था बच्चो तो यह हमारे कहां नेशनल सिंबल भी 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था नेश्ट क्या है भगवान बुद्ध का जन्म कब हुआ था 586 बीसी में 100 बीसी में 563 बीसी में या 750 बीसी में तो भगवान बुद्ध का जन्म कब हुआ था बच्चो तो भगवान बुद्ध का जन्म 586 बीसी में हुआ था आपने आक्ष पर एक घुरुमन के लिए प्रिथवी द्वारा लिखा गया समय क्या है 23 घंटे 56 मिनट 4.09 सेकंड 23 आर्स 56 मिनट 8.09 सेकंड 23 आर्स 54 मिनट 4.09 सेकंड तो आपने अक्ष पर एक घ्रूमन करने के लिए प्रिथवी को कितना समय लगता है बचो तो प्रिथवी को जो है वो 23 घंटे 56 मिनट 4.09 सेकेंड का टाइम लगता है कि क्या करने में तो आपने अक्षिस पर घूमने में एक बार भारत वर्स में कितना वैस्ट्विक धरोहर स्थान है मतलब कितना हेये रहास कल्द है भारत में तो यहेये 1968, year 1996, year 2003, तो हमारे क्या प्रथम सिक्षा जो नीती है, वो कब हुई थी, तो प्रथम सिक्षा नीती का जब हमारे क्या सिर्जन हुआ था, वर्स 80, 1986 में, क्लिर है, सैयुक्त राष्ट संग प्रतेक वर्स अंतर राष्टिये मानवा धिकार दिवस मनाया जाता है, जो अंतर राष्टिये मानवा धिकार दिवस है, वो कब मनाया जाता है, 20 दिसमबर, 25 जनवरी, 10 दिसमबर या 5 फरवरी तो ये हमारे के हाँ 10 दिसमबर को क्या किया जाता है 10 दिसमबर को मनाया जाता है भारत में उर्जा का सबसे महत्पून स्रोथ क्या है प्रमानु शक्ति, जल विद्धूत, पेट्रोलियम या कोईला बतलब हमारे कहाँ greater source of energy क्या है जो nuclear bomb से energy निकलती है वो या जो electricity जो हमारे कहाँ gels से निकलती है वो या petroleum से वो या फिर की से निकलती है तो हमारे कहाँ next फ़लेया के इस कारण से होता है प्रोटो जोआ। बच्चो बच्चो वह हमारा प्रोटो जोवा से होता है। इलेक्ट्रिक वल्व का फिलामेंट किस चीज़ से बनता है। ये question सबसे easy है, आप लोग, वो, दो रुपे वाली, जो, दस रुपे वाली जो बूफ होती है, उसमें भी बताता है, electric work किस चीज़ से बनती है, तांबा, aluminum, lead या tungsten, तो हमारे कहां जो filament है, वो tungsten की बनी होती है, पृति दिवस कब बनाया जाता है, 15 जिन्वरी 22 अप्रेल 5 जून या गारा जुलाई, तो पृतिवी दिवस हमारे कहां 22 अप्रेल को मनाया जाता है, निमलिखित में से कौन सा अनुशेद वीत आयोग के गठन की बात करता है, वीत आयोग के गठन की बात कौन सा अनुशेद करता है, अनुशेद 280, अनुशेद 176, Article 275, Article 277, तो कौन वीत आयोग का बात करता है, कौन सा अर्टिकल, तो यह आपका अर्टिकल No. 280 है, नेक्स्ट भारत में बस्तु एवं सेवाकर प्रनानी लागू हुई जो बस्तु और सेवाकर है मतब GST कब लागू हुई जुलाई 2017, जुलाई 2015, जुलाई 2016 या जुलाई 2018 जुलाई 2017 से लागू की गई थी सुचना आयोग कब पारित हुआ था 2007, 2005, 2008, 2009 जो आपका सुचना आयोग है वो कब पारित हुआ था तो 2005 में पारित किया गया था सुंदर्बन डेल्टा कौन सी नदी पे बनता है गंगा ब्रहंपूत्रा गंगा ब्रहंपूत्रा या कृष्ण का बेरी और यहां की सुंदरी ट्री बहुत जादा फेमस और इवें टाइगर भी यांका प्रत्थम प्रवानु परिक्षन किस सन किया गया था जो जो प्रवानु मूवी देखे होंगे उस आपको पता होगा 1971, 1974, 1981, 1988 तो प्रत्थम प्रवानु परिक्षन 1974 में किया गया था क्लियर है वेदो की ओर लोटो का नारा किस ने दिया था कि वेदो की ओर क्या करो तो वेदो की ओर लोटो तो वेदो की ओर जो लॉटो है यह जो नारा है वो स्वामी दयानन्द सर्श्वती के द्वारा दिया गया था भारत में सब प्रथम रास्पति शाशन कहां में लागू हुआ था बिहार पंजाब जम्मु कस्मीर महरास्व मैंने यह क्वेशन आप सभी को पढ़ाया था कि अमर्जन्सी है वह लागू हुआ था तो वह हमारे क्या पंजाब में लागू हुआ था कि अइजि नित्न गया में म Bundes film का dobrze मौर्ति दिवि पुरुष्कार के शचेत्र में आप आपको आपिघ्लिया था शाहित तो इस बच्चा बता देगा यह आईपिल का फूल फॉर्म क्या है इंडियर प्रिम्यर लीग है कोरॉना की वैक्सि यह किस कंपनी ने बनाया एंडियन एल्मूनियम जॉकलिस लिम्टेड सीरियम इस्टूइट भारत बोय टेक या जैदूंग केडियल तो जो कोरोना की वैक्षिन है वो भारत बायो टेक ने बनाया था निमलिकित में से कौन सा असनेहक के रूप में परियोग में लाया जाता है ग्रेफाइट सिल्का लौ अक्साइड या हीरा तो असनेहक के रूप में किसे यूज किया जाता है बचो तो असनेहक के रूप में हम ग्रेफाइट को यूज करते है भारत में गन्ना का सबसे बड़ किस gas पाई जाती है, nitrogen, oxygen, carbon, ozone, तो अभी तक मैंने बताया कि oxygen का level कि इतना पाई जाता है, लेकिन यहाँ पर question क्या पुछ रहा है, कि वाईू मंडल में सबसे अधिक gas कौन सा पाई जाता है, तो सबसे अधिक gas, जो है, nitrogen पाई जाता है, that is in the 28% निमलिखित में से कौन एक ऐसा समाजिक नियंत्रण का अपचारिक अधिकरन है, प्रमापर, राज, परिवार, प्रथा, तो एक समाजिक नियंत्रण का अपचारिक अधिकरन क्या है, राज है, clear है, अपात काल में निमलिखित में से किस अनुछेत को निमलिखित में से नहीं मतलब हटाया जाता है, मतलब अपात काल जब emergency हमारे कहां लागू है, तो हम लोगों को किस article को हम लोग जो है, वो खतम नहीं कर सकते हैं, तो article 19, article 25, article 22 या article 21, तो article 21 जो है, उसको हम लोग due to the emergency में भी हमारा ये article का भी खतम नहीं हो सकता है, राइट टू लीव या राइट टू आवर लाइव, 211 की जनगन्ना के अनुसार भारत में लिंगा अनुपात कितना है, मतलब हजार मेल पे कितनी बूमिन का है, कितनी बूमिन हमारे किया, 211 के जनगन्ना के इसाब से है, तो हजार मेन पे 943 मोमिन का ही बस हमारे इंडिया में है, मतलब कितनी गल्स कमेगी एक हजार जब आदमी होंगे, उनको शादी करना होगा मेल को, तो कितनी बूमिन काम घट जाएंगे उनके लिए, जितने मेन कुमारे रह जाएंगे, मतलब 57 मेन जो हैं वो कुमारे रह जाएंगे क्योंकि इनके लिए लड़िया होंगी ही नहीं, अल्ध माटी बांध किस नदी पे है, कृष्णा, कावेरी, कोएना या बेताव, मिश्णा नदी पर situated है, गीर राश्टिये उद्यान किस राज्य में इस्तित है, राजस्थान, गुजराथ, अस्तम, उत्तरपरदेश कहां में इस्तित है, भारत के किस राज्य का सबसे लंबा समुंदरी टट है, मतलब भारत में कौन ऐसा राज है जिसका सबसे लंबा समुन्दरी टट है तो हम लोग ऐसा बोलते हैं कि हमारे के हां आंध्र प्रदेश का भी है लेकिन सबसे जादा जो है वो किसका है तो गुजरात का है किस दचनी भारतिये राज में उत्म ग्राम प्रशाशन है चोल छेरा चलुक या बत आपी मतलब किस धवते भारत समरोय में उत्चन में उत्म ग्राम प्रशाशन हमिराज रासों के रचाइता कौन है तो पृत्वी राज चंद्र बदाई नागसें या वानवर्ड अजिए क्षिजशक वहर फिर होग में फ Fix Another बाउज्वी में हैं कि तो फृत्वी राज डासो के रचाइता आपके चंद्र बदाई है तो कि अ你是 राश्वहंज ने स्प्रथम श्वाल खे dol Morgan कला है ने मुरेनने कृष्णों ने डूस्टों गुप्तों उस्प्रथम कुषान सब्से जर्थम स्वालाने डूस कुष्ण स्वाइवंस इतना घुप्तों 35तənिit driven साँसके भीक्रमा दित्की उपाधि ले थि चंद्रप्स प्रथम चंदुन दूतिया संबुन्द्रबुप आसकन्द गुप्त तो हमारे के इसंदुन ये उपाधि लेने वाले हेँ सब्सक्रेशार किस्वर्थ हुआ था seventh वं नндिर के लिए शित्रों के लिए मुर्टी के लिए या खिलाओं के लिए, तो आपका आजनता है, बच्चो वो खिश्चित के प्रशिद है, तो आजनता चितरों के लिए बहुत जाधा प्रशिद है, मत्वलिए अजनता की गुफाई में Kाफी जाधा चितरे क्या की गई है, तो बनाई गई हुई है, जो कि हमारे answer in time period को क्या करती है तो दिखाती है next रगु वन्स काव के लेखक कौन है वालमिकी, कालिदास, वानवट या वहर भी कौन है तो इनके जो लेखक है बच्चों वो कौन है तो इसके लेखक कालिदास है किस आधी कभी मन जाता है किसे आधी कभी किस आधी कभी को किसे आधी कभी मना जाता है तो वह आपके बालमिकी को जयनमत्थ के संथापक महवीर कहां पैदा हुए थे लुम्बनी में, सारनात में, कुंडल ग्राम बैसाली में या स्रावस्ती में तो हमारे केहां माहवीर का जो जन्व हुआ था वो कुंडल ग्राम बैसाली जो कि बिहार में इस्तित है। निम्लिकित में से किसने समेध या अश्वमेध या किया था। चंद्गुप प्रथम, पुश्यमित्रशूंग, आशोग या रामगुप। ये क्वेस्चन मोस्ट जो आश्वमेध या किये थे वह हमारे सूंग डाइनेस्टी के रूलर थे, डाट इस दा पुश्यमुत्रशूंग, नेक्स्ट, अर्थ सास्त्र के लेखक कौन है। वेरी इजी क्वेस्टन, चरक, कॉटल या पानली या पतंजली, तो अर्थ सास्त्र के जो आपके लेखक ह भारत का नेपुलियन किसे कहा जाता है, असोख, शैंद्रगुप, शैंद्रगुप यीरजद्र गुप्त Bush, तो भारत का है। नेपुलियन किसे कहा जाता है। डांडी यात्रा किस ने आरम की गांधी जी ने सुवाश्य अंदर बोश ने जवाला नहरू में या जाजेंदर परशाद में मतलब जो दांदी मार्च हुआ था हमारे के हां साल्ट मार्च भी उसे बोलते हैं 1930 में जोकी किस के द्वारा स्टार्ट किया गया था तो वो हमारे के हां गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था निमलिखित में से सार्वजनिक परिवहन विवस्था को निसूल करने वाला पहला दोस्ट कौन है मतलब जो वहाँ पे सार्वजार्णिक, public transport जो चलता है, उसको निसुल्क है, मतलब वहाँ पे कोई public transport का chargers नहीं लगता है, Spain, Italy, Germany, या Luxburg. तो कौन है, बचो, तो वो हमारे कहां है, Luxburg में कोई public transport का क्या नहीं लगता है, तो कोई chargers नहीं लगते हैं, clear है? समाजिक दर्शन के अनुसार कितने संसकार बताये गया है। समाजिक दर्शन केँ कितनी शंसकार होती हैं 20ुिंख 16 simply 8 दो हमारे कहां 16 संसकारों के बारे में बद आएं कि समस्कार हमारा क्या होता है जैसे अन्व पास्रे जग्व पवित्र फिर बहुत सारा ऐसा समस्कार होता है कान शेदवाए जाता है वह भी एक समस्कार है किस अनुष्पर विश्विद्याले अनुदान सहयोग गठित किया गया था सरपली राधा कृष्णन आयोग कोठ्री आयोग साजेंट आयोग या उप्रियुक में से कोई नहीं विश्व अनुदान आयोग किस पर गठित किया गया था तो यह हमारे कहां सरपली राधा कृष्णन आयोग के नाम से जो आपका आयोग जाना जाता है विश्विद्याले अ अनुदान आयोग के नाम से जाना जाता है, क्लियर है? नेक्स्ट, भारत में व्यज्ञानिक तरीके से पहली बार रास्टी ये आये का आगमन किस ने किया? दादाभाई नरो जी ने, वी राव अंबीदकर जी ने, वी आर जी राव ने, राम गुपाल कृष्bery न गोखले या स्टी वी महा लोविस तो पहली बार आये का पूरा हिसाब किया गया था, वो हमारे कहां दादा भाई नरो जी के द्वारा किया गया था नेक्स्ट भारत में सबसे बड़ा सार्वजनिक उपकरम क्या है रेलवे एर्वेज लोह एवम स्टील प्लांट या उप्रिक्त में से कोई नहीं सर्वाजनिक उपकरम क्या है बचो तो यह हमारे कहां रेलवे है रेलवे में सबसे ज्यादा क्या होते है लोग वहां पे जाते है या उप्रियुक्ट में से सभी सभी को किया जाता है नरेगा किया गया था एक सब्सक्राइब करनाटक में होता है इन दो देशों के बीच में रेड़ क्लिफ रेखा है भारत आँब पकेस्तान भारत आसान के बीच में मौझा है और आपको Toni में में घूड़ करके बताईए गाउं नगर रराष्ट कीष के उधार सभी राश्ता मुदाई मतलब गाउ, नगर और रास्ट किसके उधारन है? तो ये आपके एक समुदाए के उधारन होते हैं. सार्दा एक्ट क्या रोकने के लिए पारित किया गया था? विद्वा, पूर्णर विवा, वाल विवा, देवदाशी प्रथा या दहेश प्रथा? तो सार्दा एक्ट बाल विवा, को रोकने के लिए लागो किया गया था? स्र्याक, होमस के रचैता कौन है? सेक्सपियर, डावाइटसन या इमाइल प्लेटिंग या आउथर कान डाइरे. तो स्र्याक के आउथर कौन है बच्चों, तो इसके आउथर डाउथर कौन डाइरेल्स है? कार्वो हाइडरेट कोई क्रितिम एवं मानस्पेसी में किस रूप से संचालित किया जाता है? गुलकोच, स्टार्ज, ग्लाइकोजेन या सुक्रोज. तो इसको हम ग्लाइकोजेन के रूप में यूज़ करते हैं. निमलिकित में से कौन सा ग्रीन हाउथ गैस नहीं है? मिठेन, नाइट्रोजन, आक्साइड, क्लोरोफ्रोकाइरवन या हाइडरोजन. तो हमारे कहां ग्रीन हाउथ एफेक्ट किस गैस से नहीं होता है? परशान, चयनपूर्ण शोशन या B और C दोनों. तो विक्र का कौन सा कार है? तो विक्र का कान, परशानन और चयनती पूर्वन शोशन दोनों है. होमोफिलिया क्या है? नियूक्तम जाती व्याधि, हुम जनती व्याधि, कव दिये संक्रमन या अनुवासिय व्याधि? तो ये आपका अनुवासि व्याधि है. कौन सी मैला सा प्रथम अंत्रेक्ष में पहुँची थी? अब ये question तो सबको आता होगा कल्पना चावला सुनीता वेट लेइक या वेचेंदरी पाल स्वेज नहर किसको किसको जोडए है लाल सागर से भूम अध्य सागर को मासे अरद सागर को अरद सागर से भूम अधि शागर को या उतरी सागर से वनतिक सागर को इस्पित होता है आंध्रप्रदेश महारास्ट केरल तामिल लाडू तो महारास्ट में हमारे कहां बुधिमत्ती केंद्र को सापित किया गया है निमलिकित में से कौन से बड़े शुन्ने का वायू का परिदूशित करता है तामबा, क्रोमियम, शीशा या कैल्सीम तो इसमें शीशा करता है निमलिकित में से किस दिन को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया गया है 22 मार्च 14 नॉवेंबर 2 अक्टूबर या 21 दिसमबर तो 22 मार्च को क्या माना गया है वच्चो तो इस दिन को विश्व जल दिवस के रूप में माना गया है क्लिर है नेक्स्ट क्वेस्जिन क्या है किस दिवह में सबसे ज्यादा जौप मुफशी फटती है सुख वयश्पती मंगल शञ्रमा तो सबसे ज्यादा आपकी जो जौप मुफशी फटती है वो सुख क्रप प्टती है मत्तब वेनस पे प्रिथवी के वायू मंडल के पांचमी पाहत्त कहलाे है वाही मंडल, मद्य मंदल, दाप मंडल दाप मंदल डार मंडल का बाई या 2.4,42 फासंट और 2.32 या 4.52 परसेंट थो भारत का संपून खेतिप्भाल विश्व 5.42% है, clear है? Next, क्या पूछ रहा है, भारत का प्रथम अरव आक्रमन का नेतरूत किसने किया था? जो हमारे के हाँ अरव इन्वेजन हुआ था, उसका नेतरूत किसने किया था? मुहमद बिन काश्यम ने, हुमायूम ने, मुहमद गौरी ने, या बावर ने, तो प्रथम जो हम कि पंदरज़त करने काल करने का था? कन कि करकार से उत्तर में रहे हैं विद्धुत रेखा कंच से उत्तर में याँ विशुवत रहे है? मुष्वत रहे हम ने, हुट लुआ कुमारी कहा है? इस्थिते बच्चों तो कन्याकुमारी जो है वो आपके विश्वत रेखा के उत्तर में इस्थित है, फिर डाइविटीज के कारण कौन सा काम अंग काम नहीं करता है, डाइविटीज जब आपको होगा तो कौन सा अंग आपका काम नहीं करेगा, इन में से कौन सा रख्च समुव्याही सवग्राही बलड नहीं है तो वो आपका एवी है, एवी सब को हम नहीं दे सकते हैं, और मंडल नेकेस ग्राह का गोल तुफान आता है, ब्रहस्पति शुक्र यूनेनस प्रिथवी, पुच्छल तारा पुच्छ किस दिशा में होती है, शुर की और प्रिथवी की और उनकी कक्षा की पीछे की और या शुर के तरफ तो जो पुच्छल तारा है वो शुरी से दूर होता है, और ओजोन परत में श्येद के लिए किस कौन जिमेदार है, CO2, SO2, CO या CFC तो सबसे ज़ादा जो ओजोन लेयर में छेद हो रहा है उसका कारण CFC है क्लोरो-फ्लोरो-कारवन नेक्स्ट वैशन क्या है विश में सबसे अधिक चीनी कहां में पाई जाती है USA, भारत, क्यूब्या या ब्राजिल तो पहले ब्राजिल था लेकिन अभी भारत है सबसे ज़ादा चीनी का उत्पादन अभी भारत में हो रहा है दुनिया का सबसे बड़ा दीप कौन सा है अस्ट्रेलिया, ग्रीनलेंड, नईगीन या इन में से कोई नहीं तो आपका जो ग्रीनलेंड है वो सबसे बड़ा दीप समूः दीप है जेन अविस्ता किस धर्म पुस्तक है पार्सी बौद, जयन या मुशलमान तो ये मैंने कल ही पढ़ाया था कि पार्सी धर्म का या पुस्तक है मानव कोशिगा में कितने क्रोमोसोम होते हैं 44, 48, 46 या 23 तो मानव में 46 प्रोमोसोम होते है एन्वेंटरी इंटरनेशनल का संबंद किस से है प्रावानु सक्ति नियंतरन से अंतरास्टिय अपराद मानवा अधिकार उलंगन या मानव स्वास काम यानि पुस्तक के लेखा कौन है संसत प्रावान बहुच अधिक्तम की संसत्राल वहान इंटरायकोश ? जाद के चत्राठ शे महिने का नौता feather 그 हैं? दिशन के बीच में उत्राल होती है बच्चो ज्यादा से ज्यादा किट्नी उत्राल होती हैं व्यादा फlease 7 महीने का उत्राल हो सकता है राझ्चीय प्रदूशन दिवस कब मनाया जाता है? पहला वैज्ञानिक जिसने खोजा के पृत्वी सूर्य की और घुमती है, न्यूटन, डाल्टन, कॉम निकस या आइंस्टाइन, तो किसमें खोजा था, तो वो आपके कॉपर निकस थे, जिन्हों ने बताया कि जो पृत्वी है, वो क्या, तो सूर्य के चारो और, क्या करती ह है, clear है, तो कॉपर निकस ने बताया था बच्चो, तो ये आपका पूरा रहा, 100 questions के पूरे PYQ सॉल्व करवाए गये, ताकि आप सभी अपना preparation जो है, वो अच्छे से कर सके, ताकि आपको कोई problem भेलना ना पड़े, और इसमें आपको बहुत easily सारे PYQ बताये गया है, इतन detail explanation नहीं दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे students नहीं interested होते हैं, लेकिन most of the, मैं, मैं कोसिस करूंगी कि आपको detail explanation दे दूं, ताकि आपको और भी questions टाकल करने में problem ना हो, clear है students, बाकी ऐसे ही video के लिए, हमारे comment session के साथ जूड़े रहिए, शानल को like कीजे, subscribe कीजे, और bell icon को hit क कर दीजे ताकि आप सभी को नए नए notification मिल सके, have a good day बच्चो, see you tomorrow